अम्बेटकर नगर जनपत की सुविख्या समाज सेवी स्तंस्था पीके चरिटिवल ट्रस्ट अध्यक्ष वरिष्ट समाज सेवी शरत यादव के द्वारा विगत दो वर्षों से निरंतर समाज की गरीव कर्ण्याओं को सर्व धर्म स्तामुहिक विभाग कराया जा रहा है तथा पुलिस अधिक्षक अम्बेटकर नगर एवं पीके चरिटिवल ट्रस्ट के अध्यक्ष शरत यादव की द्वारा समाज के दवे कुछले निर्धन बच्चों को गोद लेकर काक्षा एक से बारेवी तक की संपूर सिक्षा का खर्च स्वयम वहन किया जा रहा है पीके चरिटिवल ट्रस्ट अध्यक्ष एवं परिस्ट समाज सेवी शरत यादव की द्वारा चनपत में विभिन प्रकार के समाज सेवा से जुड़े उत्करस्ट कारियों को देखते हुए ने सयुक्त रूप से वरिष्ट समासेवी शरत यादव को प्रश सी पत्र अंगवस्त्र एवं समान पत्र भेट कर सम्मानित किया उक्तवसर पर PK Charitable Trust के कोशाद्यक्ष समासेवी जावेद राइन को भी ग्राम पंचायते पदादिकारियों द्वारा सम्मानित किया गया सम्मानित हुने के पश्चात वरिष्ट समासेवी शरद यादव ने अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा कि प्रभाफती कैलाश Charitable Trust बस्खारी अंबेटकर नगर के तत्वाधान में प्रतिवर्ष 3 नवंबर को सर्वधर्म सामुहिक विवाह कारिकरम का आयोजन किया जाता है सर्वधर्म सामुहिक विवाह कारिकरम में समाज के निर्धन बेहन बेटियों की शादी शाही अंदाज में की जाती है विरित है कि विगत दो वर्षों से प्रतिवर्ष 21 जोडों की शादी PK Charitable Trust द्वारा कराई जा चुकी है और सभी बेहन बेटियों को उनकी शादी में 21 उपहार संस्था द्वारा सप्रेम भीट किया जाता है सभी 21 जोडों की बारात राजशाही अंदाज में निकाली जाती है एवं सभी बारातियों तथा गड़माने लोगों की उपस्तिती में सभी का भव्यस्पागत करते हुए संस्था द्वारा मिस्ठान एवं भोजन क व्यवस्था की जाती है वरिष्ट समाज सेवी शरद्यादव ने कहा कि सर्व धर्म सामुहिक विवा कराने का मेरा मुख्य उत्देश्य समाज सिकन या भून हत्या रोकने एवं किसी गरीब परिवार की बहन बेटी की शादी धन के अभाब के कारण ना रुपने पाए ऐस समाज सेवी शरद्यादव के द्वारा सायट तुरूप से निर्धन परिवारों के 26 बच्चों को गोद लेकर एक से कक्षा बारेवी तक के संपूर्ण सिक्षा का खर्च वहन किया जा रहा है। शरीफ मसूदी एवं जिराद्यक्ष सुनिल सिंग सहित सभी पत्रकार बंधु को धन्यवाद एवं आभार व्यक्त किया है।